हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Daily Fatafat News में। आप देखने वाले हैं देश जगत की 20 बड़ी खबरें। जी हाँ, सिर्फ Daily Fatafat News पर। तो आइए चलिए देखते हैं दिन भर की और देश जगत की 20 बड़ी खबरें। मध्य प्रदेश की 28 विधानसभा सीटों के लिए 3 नवंबर को होने जा रहे उपचुनाव में नेताओं के बीच जुबानी जंग और तेज होती जा रही है और बयानों का स्तर लगातार गिरता जा रहा है। चुनाव आयोग की कार्रवाई के बीच यह बेजुबानी जारी है। शनिवार को Bjp नेता Jyotiraditya Scindia ने सीनियर Congress नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath पर कुत्ता कहने का आरोप लगाया और कहा कि हाँ, वह कुत्ता है जो हमेशा अपने मालिकों के लिए वफादार रहता है। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में आयोजित एक चुनावी सभा के दौरान मंच टूटने से जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव को चोट लग गई। उनके दाएं हाथ में फ्रैक्चर हो गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जौनपुर जिले की मल्हानी विधानसभा क्षेत्र में आयोजित एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए लव जिहाद करने वालों को सख्त चेतावनी दी है। शनिवार को सीएम योगी ने कहा कि लव जिहाद करने वाले अगर नहीं सुधरे तो अब राम नाम सत्य है की यात्रा निकालने वाली है। किंग्स इलेवन पंजाब के बल्लेबाज क्रिस गेल पर शुक्रवार को अबू धाबी में राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ मैच के दौरान इंडियन प्रीमियर लीग की आचार संहिता के उल्लंघन के लिए मैच फीस का 10 प्रतिशत जुर्माना लगाया गया है। राजस्थान रॉयल्स के तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर ने गेल को निन्यानवे रन पर बोल्ड कर दिया। लीग में अपना सातवां शतक लगाने से चूकने के बाद गेल झुंझुआ गए और गुस्से में उन्होंने बल्ला फेंक दिया। उनको आईपीएल के आचार संहिता की धारा एक के उल्लंघन का दोषी पाया गया और उन्होंने मैच रेफरी द्वारा सुनाई गई सजा को स्वीकार कर लिया। शिवसेना के राज्यसभा सांसद और पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संजय राउत ने कहा कि फारूक अब्दुल्ला हो या महबूबा मुफ्ती, अगर कोई भी चीन की मदद लेकर भारतीय संविधान को चुनौती देने की बात करता है तो उसे जेल भेजना चाहिए। पूजा स्थल कानून उन्नीस सौ इक्यानवे को भेदभाव और मौलिक अधिकारों का उल्लंघन बताते हुए सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। एक जनहित याचिका में कानून की धारा दो, तीन और चार को संविधान का उल्लंघन बताते हुए रद्द करने की मांग की गई है। कहा गया है कि इस कानून में अयोध्या में राम जन्मस्थान को छोड़ दिया गया, जबकि मथुरा में कृष्ण जन्मस्थान को नहीं छोड़ा गया। ये दोनों विष्णु का अवतार है। यह भी कहा गया कि केंद्र सरकार को यह कानून बनाने का कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि संविधान में तीर्थ स्थल राज्य का विषय है। इतना ही नहीं, पब्लिक ऑर्डर भी राज्य का विषय है, इसलिए केंद्र ने इस पर कानून बनाकर क्षेत्र अधिकार का अतिक्रमण किया है। बिहार विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के मतदान से पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बड़ा ऐलान, नहीं चुका पाए हैं अगर एजुकेशन लोन तो माफ कर देगी सरकार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर केवड़िया पहुंचकर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी पर श्रद्धांजलि दी। इस दौरान उन्होंने कहा कि जब हम सबका हित सोचेंगे तभी हमारी भी प्रगति होगी। इसके बाद Bjp प्रवक्ता ने राहुल गांधी पर तंज कसते हुए इटालियन में ट्वीट किया। संबित पात्रा ने पीएम मोदी के लाइनों को ट्वीट किया और लिखा, सर्वोच्च हित देश हित, समझे राहुल जी। इसके बाद उन्होंने इसे इटालियन में ट्रांसलेट कर ट्वीट किया और राहुल गांधी पर तंज कसते हुए लिखा, आपके सुविधा के लिए अनुवाद भी कर के भेज रहा हूँ आदरणीय राहुल जी। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए फ्रांस में दूसरे लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई है। फ्रांस में दोबारा लॉकडाउन का ऐलान होते ही पेरिस की सड़कों पर लग गया 700 किलोमीटर लंबा जाम। प्रचार का अंतिम दौर, शिवराज बोले, जात-पात भूल जाओ और मामा को मजबूत करो। कांग्रेस प्रत्याशी ने पूछा, किसानों का कर्ज माफ कर मैंने क्या पाप किया? तो अगर ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।